Hi twelfties, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं tabita और गाइस आज इस आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने Accounts को लेकर, यानी कि Accounts की हमें किस तरीके से प्रैक्टिस करनी है कि 15 Days के अंदर हम उसका कोर्स कंप्लीट कर लें, यानी कि 15 दिन के अंदर क्या हम अपनी Accounts को कंप्लीट कर सकते हैं अगर हम स्टार्टिंग से अपनी कोई बुक को उठाते हैं। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने जो चैप्टर्स काफ़ी अच्छे तरीके से नहीं करे, तो क्या ये समय है कि हम इस समय पर कर सकते हैं? तो येस, यही टाइम है जब आप अपनी Accounts को टाइम दे सकते हो, प्रॉपर टाइम दे सकते हो, चीज़ों को सीख सकते हो। क्योंकि एक बार एग्जाम स्टार्ट हुए तो फिर आप किसी चैप्टर को अगर अच्छी तरीके से डीपली करना चाहोगे तो वो नहीं समय होगा उस समय। उस समय पर सिर्फ आपको होगा कि किस तरीके से एग्जाम को फटाफट दें, किस तरीके से कोर्स को जल्दी से जल्दी कंप्लीट करें। बट ये जो 15 दिन है, अगर इसमें आपने अपने कोर्स को तसल्ली से कंप्लीट कर लिया तो आपके मार्क्स ऊंचाइयाँ ही छुएंगे। सो ये जो एंड टाइम की तैयारी होती है ना गाइज, ये सबसे ज़्यादा प्रीशियस होती है। ये एंड टाइम की तैयारी ही डिसाइड करती है कि हमारे कितने मार्क्स आएंगे। तो सबसे पहले अगर हम Accounts की बात करें तो इसमें काफ़ी अच्छे बड़े-बड़े चैप्टर्स हैं, जैसे कि हमारा एनपीओ चैप्टर है। बट एनपीओ में हमें कितना समय देना चाहिए एनपीओ चैप्टर में, क्योंकि काफ़ी सारे कंसेप्ट हैं तो इसके अंदर आपको 3 दिन देने चाहिए। और 3 दिन में पर डे आपको कितना समय देना चाहिए, तो पर डे आपकी कम से कम Accounts 3 आवर्स की प्रैक्टिस होनी चाहिए, 2.5 से 3 घंटा। वो भी ये नहीं कि आपने एक ही बारी 3 घंटा पढ़ लिया, आप एक डेढ़ घंटा पढ़ो, रेस्ट लो, फिर आप पढ़ो। लेकिन 2.5 से 3 घंटे आपको पढ़ने ही है Accounts, क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो समय मांगता है। इसके अलावा रिटायरमेंट एंड डेथ, जो कि बहुत छोटा सा चैप्टर है गाइज, 2 दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। डिसोल्यूशन 2 दिन का चैप्टर नहीं है ये। इशू ऑफ डिबेंचर कुछ है ही नहीं, बहुत लिमिटेड कंसेप्ट है। इस पर मेरी वीडियोस अवेलेबल है गाइस, आप देखना, वन शॉट वीडियो आने वाली है, वो भी देखना। आप बहुत आसानी से इस चैप्टर को 2 Days के अंदर कंप्लीट कर सकते हो। इसके अलावा अगर फाइनेंशियल कंपैरेटिव कॉमन साइज एक दिन के अंदर ये चैप्टर हो जाता है, लेकिन कैश फ्लो अगर आपने स्टार्टिंग से नहीं करा और अभी आप करना चाहते हो तो हार्डली 4 से 5 दिन लगते हैं इस चैप्टर को करने में। मैं कहती हूँ मैक्सिमम आप 5 दिन लगा लो, चलो हम बहुत धीरे पढ़ रहे थे, हमें समझ नहीं आ रहा था, 5 दिन मैक्सिमम इस चैप्टर में लगते हैं और आप समझ जाते हो। तो अगर आप टोटल डेज काउंट करोगे देखो कितने बनते हैं, 3 2 5 6 7, 5 6 7 8 9 10 और 5 15, यानी कि 15 Days के अंदर आपका फुल कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, वो भी बिल्कुल तसल्ली से, जिसमें आपको कोई ना डाउट रहेगा ना कोई कंफ्यूजन रहेगी। और अगर आप चाहते हो तो इश्यू ऑफ डिबेंचर को आप एक दिन के अंदर निपटा सकते हो। आप डिसोल्यूशन को नहीं नहीं 2 दिन लग जाता है, बाकी अगर आप 3 घंटा या 4 घंटा प्रैक्टिस करोगे तो एक दिन में भी निपट जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो एक दिन के अंदर चैप्टर कर लेते हैं।
सो, लेकिन मैंने ये बनाया है कि एवरेज कितना हमें समय लगना चाहिए। तो पंद्रह दिन के अंदर आपके Accounts अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी विद फुल प्रैक्टिस। तो लेकिन आपको इन चैप्टर्स को इतना समय देना है, इतने घंटे पढ़ाई करनी है, जो कि बच्चों के लिए एक क्वेश्चन मार्क बन जाता है कि कितना पढ़े हम। तो मैं ये नहीं कह रही आठ से दस घंटा पढ़ना है, तीन घंटा, ढाई से तीन घंटा दिन के निकालो, चैप्टर्स के ऊपर कंसंट्रेशन करो और आप देखना कि जब आप इस स्ट्रेटेजी के साथ अपने टारगेट के साथ पढ़ाई करोगे तो ये टारगेट आपके अचीव होते जाएंगे। तो इस तरीके से गाइस आपको अपने Accounts को कंप्लीट करना है। अगर फिर भी किसी चैप्टर में कोई दिक्कत आती है तो आप पूछ सकते हो। हर एक चैप्टर पे वन शॉट वीडियो आने वाली है, उन्हें देखकर भी आप इन चैप्टर्स को बहुत जल्दी कवर अप कर सकते हो। और फिर भी कोई डाउट होगा तो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आईडी है tabita massey. Thank you.